पुलिस से शिकायत की गए थे लेकिन पुलिस के द्वारा आज बाइपास से खबर सामने आई थी जहां मैरिज गार्डन के करमचारी वा मालिक सहीत उनके भतीजे अक्साद मैरिज गार्डन में जमकर मारपीट की गई थी जिसमें से मैरिज गार्डन संचालक अरोन मिस्रा के भतीजे अतुल मिस्रा गंभी रुप से घायल हुए थे साथ ही मैरिज गार्डन के अन्य करमचारी भी घायल हुए थे जिसको लेकर पुलिस से सिकायत की गए थे लेकिन पुलिस के द्वारा आज दिनांग तक किसी भी आरूपि के गिरफ्तार नहीं किया गया है बताया जा रहा है कि मार पीट की गई लेकिन आज तक अपराधी पकड़े नहीं गए जिस पर पुलिस के उपर अपराधियों के समख्षण देने का आरोब भी लगाया गया है वे थाने में एक SI पर पैसा लेने का भी आरोब लगाया गया है पूरा मामला सराब खोली से जुड़ा हुआ है जानकारी के अंसार आपको बता दे कि मैरिज गार्डें में तिलक में सम्रित होने आए ग्याने अन सिंग द्वारा विवाय घर के रसोई में सराब सेवन करने की जित की गई जिसके बाद यह बिवात बढ़ा और गर्जन भर तबंगों ने मेरिज गार्डें के करमचारी वा मालिक पर हमला किया जिसको लेकर अपरादियों वा मार्पिट करने वालों की गिरस्तारी की मांग को लेकर तमाम बिवाय घर के संचाला कुई अधाना प्रोहारी क्या जानकारी दी है आपने पांचा हैं ग्राम पंचार देबाइटे हैं है है कि अभी तेन वाई नहीं है हुआ है जो है हुआ है आप मुझल वाई है हम अब ऑर प्रम जाय कर दो है अब तीन के माई है अभी बिगत चार दिन पहले सियाजी महिरीज गार्डन इटाउरा में कुछ असमाजिक तप अपराधी प्रवित्य के साइध दारू यहाउली साउली यह पैकारी का काम करते हैं जैसा जानकारी मिली है वो रात में करीब साड़ें ग्यारा बारा बारा बजे प्र्वेश किये और वहाँ पर सियाजी महिरीज गार्डन के संचालक अरूंगोतम जी से मार पीट किये उनके वरकर महेस साहू से मार पीट किये उन्हीं के घर के बघल में अतुल मिस्डा का खर मना हुआ जब उनने हला गोहार मारा तो वो सो रहा था सो कर उठा बाहर तो जैसे गार्डन के गेट के पास पहुंचा तो आये उसको लाठी लंडा से मारने लगे वो भगा अपने घर तो घर भगा तो उसको घर से निकाल करके लाए और बाहर रोट तक इतना मारे है बेदम पिटाई क है उसकी और आज भी वो एड्मिट है उसकी चुट्टी नहीं हुई उसकी इस्तिती गंबिर बनी हुई है अरुन गौतम जी का हाथ फैक्चर हुआ है वहां MLC कराने गये थे तो सबकारी डाक्टरों नहीं कहा कि कहीं कुछ नहीं है उसके बाद उन्होंने प्राइब तकली जी के बालक है जो वरतमान में इतवरा के सर्पंच भी है उपेंद्र मिस्त्रा नाम है उनका उनको जो है वो जब देखे यह गटना तो वह दोड़े तो उसको मारने लगे और आट-दस लोग उस भी यह भाग दिया कि मार डालेंगे दंडाराड और वो टायर लिवर लिए चाहिना उन्हों ने उतरवा लिया और उसको मार करके वहीं छोड़ दिया कुछ पैसे भी जेव में रखा हुआ था उस पैसे को भी नहों ने निकाल लिया और मारने के बाद वहां से तुरंद गारी में बैठे और रवाना हो गया है आज हम लोग ठाने में कत्रित इसलिए हुए है कि यह विगत पांच दिन की घटना हो गई है थाने द्वारा किसी तरह से गंभीर अपराद ना मांग करके कोई ऐसी प्रक्रिया नहीं की गई है जिससे इन लोगों को न्याय मिल सके इसलिए मेरा निवेदन यह है कि यहां जो एसाई रजक है रजक जी का रजक जी कि प्रक्रिया की जा रही वो सुनियोजित या अच्छे तरीके ढंग से नहीं की जा रही है जहां कि यह प्राधी है सारे डिटेल थाने में मौजूद है उनके पुलिस जाए और सर्चिंग करें तीसरी तीसरा काम यह है कि जो धाराएं है धाराएं नहीं बढ़ी हुई है जो हम लोग के साथ घटना हुई है लूट हुई है चैन लूटा गया है पैसा लूटा गया है उस तमन में कोई धाने द्वारा कारवाही नहीं की गई है हम लोग यह बैठे हुए है कि इस तमन में एधि तुरंत कोई सुनियोजित कदम या तुनत क्रिप्तारी नहीं यह त और आज 24 घंटे के अंदर ऐसी कोई कारवाई नहीं होती तो यह सारे ग्रामेंड दो दिन के अंदर थाने के सामने बैठकर आत्मदाह करेंगे मेरा नाम अखंटी वारी है मैं ग्राम्टी तुभी का हूँ विटोरा के परोस्ते है मैं बरादगर एसोसेशन में सची हूँ स्यूमंडप महरिज गारडन है मेरा और चाजाजी के बरादगर है शिया जी महरिज गारडन दस तारीक को रात में मारपीट की गई कुछ असमाजी तत्तो दौरा अंदर घुसकर मारपीट गई और जो गले में चैन वेन पहने हुए थे मोवाइल पैसा सब लूट के लिए के भाग गए यहां से और इसके बाद भी पुलिस ने नार्मल दाराओ पर करिवाई की और मुकदमा कायम करने के टाइम पे जब रात में 12 बज़े यहां पे F.I.R. हो रही थी और आरोपियों से पहले से हमको लगता है कि उनका परिशे है क्योंकि जब एक आदमी को हम लेके आये थे यहां तो उन्होंने कहा आई यह सथिनी नरेस बैठिये आरोपियों को इतना अच्छा स्वागत किया जा रहा है हम लोग मार खाने वाले बैठे हुए हैं सब लोग इनके साथ कोई वो नहीं किया जा रहा और नहीं कोई गंबीर धारा लगी है सायद पुलिस के उपर काफी दबाओ है नेताओं का बारी नेताओं यह सब दारू वाले लोग हैं दारू पैकार हैं यह सिया जी मेरिज गाड़न इटाउरा ग्राम पंचाइद के सामने है जी जी कारिक्रम चल ला था तिलक का कारिक्रम था और मैं अपने एसोस येसन की तरफ से सबसे मांग करता हूं कि हम लोगों की सुरक्षा बरात गर की सुरक्षा के लिए भी कुछ कठोर कदम उठाएं पैट्रोलिंग बढ़ाएं क्योंकि पैट्रोलिंग बगरा बिल्कुल जाए ठीक और तुरंट सबकी गिरफ्तारी हो तब तक हम लोग यहां बैठेंगे अगर नहीं मिलने हैं तो उनके घर में बुल्डोजर कारवाई की जाए हम लोग बैठेंगे क्योंकि बहुत देख लीजे सामने उदर भी कैमरा कर लीजे इतनी चोट लगी हुई है एक नाम की पूरी सुच नरेन सिंग है और ज्यानेन सिंग है कुछ पूरेन सिंग ऐसे कई लोग है इसमें यह सब इदर ही सग्रा साइट के हैं दिनांग 10 जुलाई 2024 को 18 ग्राम पंचायत अंतरगत सियाजी मेरिज गार्डन में मारपीट की घटना हुई है जिस पर FIR रेजिस्टर्ड की गई है पीडित पक्ष का यह कहना है कि इसमें आरोपियों की गिरफतारी जल से जल्द हो और कठोर कारवाई हो इसकी मांग के लिए परियादी पक्ष है और उनके साथ के लोग यहां थाने पर आए हुए है अब ही तक जो है इस मामले में दो लोगों को आड़ेस्ट किया गया है और बाकी जो चिन्ही तारूपी है उनकी पता तलास पुलिस कर रही है जल से जल दन पर हम गिरफतारी कर लेंगे दाराएं जो है वो बढ़ाई जा रही है जिस प्रकार के भी साक्षियों के गथन हो रहे है मेडिकल रिपोर्ट कलेट की जा रही है जैसे साक्षिस में संगलित होंगे उसी प्रकार की पुलिस सर आरोप लग रहा है कि नेताओं का संद्चन है दभाव है नहीं नहीं इसका मैं खंडन करता हूँ ऐसा कोई दभाव नहीं सर्व सुविधायों नैशनल होस्पिटल समान तिराहा रिवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामय योजना का लाप आयश्मान जन आरोग योजना के तहट सभी प्रकार के मेडी क्लेम की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के त्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं आपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलप्त है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेश पतेल के त्वारा उपलप्त करवाई जा रही है सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करे मोबाइल नंबर 9-6-9-1-2-8-8-5-6-0 पर या फिर संपर्क करे 7-5-6-8-3-1-5-5-1 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रीवा संपर्क करे 0-7-6-6-2-3-5-9-9-7-4 पर या फिर संपर्क करे 8-6-0-2-8-8-5-9-9-0 पर